हेलो स्टूडेंट, स्टार्ट करते हैं method of preparation of lyophobic sol. देखो, हमने पीछे शुरू में पढ़ा था कि जो Lyophobic सोल है उन्हें प्रिपेयर करने के लिए कुछ स्पेशल method चाहिए, जबकि जो लायोफिलिक होते हैं वो तो सिंपली ऐसे अगर आप किसी भी सब्सटेंस को वाटर में डिजोल्व करोगे तो भी प्रिपेयर हो जाते हैं। तो देखो कौन कौन से method है। तो सबसे पहला method आता है डिसइंटीग्रेशन method. डिसइंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है? ब्रेक डाउन, कि हमें कोई भी सब्सटेंस का ब्रेक डाउन करके फिर उससे कोलोइड बनाएँगे। कौन से? Lyophobic colloid. तो डिसइंटीग्रेशन में भी तीन method पढ़ेंगे, mechanical disintegration, electrical and peptization. सबसे पहले देखो मैकेनिकल। मैकेनिकल मीन्स जिसमें आप मशीन वगैरह का यूज़ करोगे। तो देखो इसमें क्या होता है, एक कोलोइडल मिल होती है, चक्की होती है, उसमें आपको दो प्लेट मिलेंगी, दो प्लेट है और ये दोनों प्लेट अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करती रहेंगी और यहाँ पे एक ओपनिंग होगी, वहाँ से आप जिस भी सब्सटेंस का सोल बनाना है, सॉल्यूशन बनाना है, वो आप इसमें ऐड करते जाओगे, ठीक है। और ये जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करेंगी तो जो भी सब्सटेंस लिया है वो ब्रेक डाउन होता रहेगा और यहाँ से बाहर आप निकाल लोगे, डिस्चार्ज कर दोगे। जो आप मिल ले रहे हो इसके दोनों प्लेट के अगर रोटेशन की बात करें तो सेवन थाउजेंड रोटेशन पर मिनट होती है, ठीक है। लेकिन इसकी एक क्या कमी रह गई कि not applicable for metal colloid. Metal के कोलोइड बनाने के लिए हम इसे यूज़ नहीं कर सकते, सिर्फ इसमें इंक वगैरह डाई वगैरह ही बना सकते हैं, ठीक है। इंक है वो भी एक कोलोइडल सोल होता है, सॉलिड इन लिक्विड का एग्जाम्पल होता है। तो नेक्स्ट method पढ़ते हैं इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन। इलेक्ट्रिकल मीन्स जिसमें आप इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करोगे। तो इस इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन का दूसरा नाम होता है ब्रेडिक्स आर्क method. देखो इसमें क्या होता है, आपने एक बीकर लिया, इसमें बिल्कुल आइस कोल्ड वाटर ले लिया, ठीक है, दूसरा बीकर लिया, इसमें आपने कोई भी मीडियम ले लिया, डिस्पर्स्ड मीडियम, और ये ले लिए दो मेटल के वायर, जिस भी मेटल का सोल बनाना है, और उससे कनेक्ट करवा दिया हाई वोल्टेज से, ठीक है। अब जैसे वोल्टेज पास होगी तो ये जो मेटल है वो धीरे धीरे डिजोल्व होना स्टार्ट हो जाएगी, पिघलना शुरू हो जाएगी इसमें सॉल्यूशन में, और एक इलेक्ट्रिक का आर्क प्रोड्यूस हो जाती है। जैसे ही ये मेटल इस सॉल्यूशन में डिजोल्व होके आएगी, मेल्ट होके आएगी, यहाँ पे आते ही आइस कोल्ड वाटर की वजह से ये जो मेटल है वो ठंडे होने स्टार्ट हो जाएंगे और उसकी कोलोइड बन जाएंगे, ठीक है। तो देखो क्या बताया, this method is used for the formation of colloid of metal like gold, silver, platinum. इसमें होता क्या है, two metal electrode are suspended into a trap of water, this electrode are in contact with high voltage, then electrode convert into vapours immediately condense due to ice cold water which result in colloidal particle formation, ठीक है।
उससे कोलोइडल पार्टिकल बन जाएँगे। थर्ड है पेप्टाइजेशन, इंपॉर्टेंट है। देखो पेप्टाइजेशन में होता क्या है कि आप सबसे पहले क्या लोगे, जो अभी अभी फ्रेशली प्रिपेयर्ड पीपीटी ले लोगे, ठीक है, उसमें आपने डाल दिया डिस्पर्सन मीडियम, ये तो आ गया फेज, ये मीडियम, और इसमें आप थोड़ी सी अमाउंट ऐड कर दो किसी भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की। और इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं, जो कि कम्प्लीटली आयंस में डिसोसिएट हो जाए, ठीक है। तो जब आप ये तीनों चीज़ें ऐड करते हो तो इससे कोलोइडल पार्टिकल की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक। और यहाँ पे जो आप स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ऐड कर रहे हो उसे बोलते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट, क्योंकि यही तो इनके पेप्टाइजेशन करवाएगा, ये पेप्टाइजिंग एजेंट होता है। देखो कैसे इसका डेफिनेशन बताऊँ, the process of converting a fresh prepared PPT into colloidal particle by shaking it with dispersion medium with adding small amount of strong electrolyte. कि आपने क्या कर दिया कि फ्रेश पीपीटी को कोलोइडल पार्टिकल में कन्वर्ट करवा रहे हो, उससे डिस्पर्सन मीडियम में ऐड करते करते और साथ में थोड़ी सी अमाउंट आपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की डाल दी। एग्जाम्पल देखो, जैसे आपने ले लिया F E O H thrice plus F E C L three. अब इसमें क्या होगा, जो एफ ई ओ एच थ्राइस है ये तो फ्रेशली प्रिपेयर्ड पीपीटी है, और जो एफ ई सी एल थ्री है वो एक इलेक्ट्रोलाइट है, और इलेक्ट्रोलाइट की क्या प्रॉपर्टी होती है कि वो आयंस में डिसोसिएट हो जाता है, ये इसके फॉर्म में मिलेगा आपको सॉल्यूशन में। अब ये जो एफ ई थ्री पॉजिटिव है, देखो जो आयन इसमें कॉमन होगा वही जाएगा। अगर यहाँ पे एफ ई है, यहाँ पे भी एफ ई, तो जो एफ ई थ्री पॉजिटिव है वो इस पीपीटी को सराउंड कर लेगा और जो पार्टिकल है वो थोड़ा सा साइज में बड़ा हो जाएगा, कितने कोलोइडल साइज का, ठीक है। इससे क्या बनेगा, आपके कोलोइडल सोल की preparation हो जाएगी। फिर देखते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट क्या होते हैं। तो the strong electrolyte which added to fresh PPT is known as peptizing agent, ठीक है। तो हमारा पहला था डिसइंटीग्रेशन method, सेकंड आता है कंडेंसेशन या फिर एग्रीगेशन। कंडेंसेशन में हम चार method पढ़ेंगे, chemical reaction, by changing medium, excessive cooling, condensation of vapour. देखो हमें करना क्या है कि किसी भी सब्सटेंस को अगर सॉलिड की फॉर्म में है या फिर लिक्विड की फॉर्म में है तो उसके जो पार्टिकल का साइज है वो one nanometre to one thousand nanometre लेके आना है, ठीक है। तो देखो पहले पढ़ते हैं केमिकल रिएक्शन। केमिकल रिएक्शन में भी चार टाइप के रिएक्शन पढ़ेंगे, double decomposition, oxidation, reduction, hydrolysis. सबसे पहले डबल डिकम्पोजिशन, तो आप यहाँ पे देखो आर्सेनिक का ऑक्साइड ले लोगे A S two O three plus में हाइड्रोजन सल्फाइड ले लिया, तो A S two S three plus water, तो आर्सेनिक का सल्फाइड बन गया, ठीक है। आपने पीछे पढ़े हैं Lyophobic सोल है वो या तो मेटल या फिर मेटल सल्फाइड के बनते हैं, तो मेटल सल्फ मेटल सल्फाइड हो गई। नेक्स्ट है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन करवाना है तो ऑक्सीडेशन करवाने के लिए कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट चाहिए, जैसे कि ब्रोमीन ले लोगे या फिर नाइट्रस एसिड ले लोगे। आपने लिया हाइड्रोजन सल्फाइड, इसमें डाल दिया ब्रोमीन, तो ब्रोमीन डालते ही सल्फर अलग प्लस में एच बी आर निकल जाएगा। अब ये जो सल्फर के एटम है वो आपस में एक दूसरे के साथ अटैच हो जाएंगे, एस एट बना लेंगे और उससे फिर क्या हो जाएगा, वो कोलोइडल पार्टिकल के साइज का हो जाएगा और सोल की preparation हो जाएगी। थर्ड है रिडक्शन। रिडक्शन मीन्स आपको रिड्यूस रिडक्शन करवाना है तो कोई रिड्यूसिंग एजेंट होना चाहिए, जैसे S N C L two है तो आपने देखो गोल्ड का क्लोराइड लिया, उसमें S N C L two डाल दिया, अब ये रिड्यूस हो जाएगा खुद S N C L four में और गोल्ड है वो प्योर कन्वर्ट हो जाएगा। अब देखो इस रिएक्शन का यूज करते कहाँ पे हैं, आपने एक्वा रेजिया सॉल्यूशन पढ़ा है, थ्री रेशो एच सी एल और one mole H N O three का। जब ये एक्वा रेजिया सॉल्यूशन बनाते हैं तो क्या करते हैं, इसमें कोई भी जैसे non reactive metal like gold, platinum, उसे जैसे इस एक्वा रेजिया सॉल्यूशन में डीप करेंगे वो मेटल इसमें डिजोल्व होना स्टार्ट हो जाती है। क्यों? क्योंकि ये aqua regia solution nascent chlorine release करता है। ये नेसेंट क्लोरीन इस प्योर मेटल के साथ कंबाइन करके कंपाउंड बना देता है। तो उसने क्या कर लिया, जो भी घर पे ज्वेलरी वगैरह साफ करने वाले आते हैं उनके पास ही सॉल्यूशन होता है, वो सॉल्यूशन में मेटल को डिजोल्व कर लेते हैं। अब ये डिजोल्व फॉर्म में पड़ी है, दिखेगी नहीं, वो घर पे जाते ही इस A U C L three के अंदर क्या ऐड करेंगे, S N C L two, और इससे एस एन सी एल फोर बन जाएगा सॉल्यूशन, और जो गोल्ड है वो नीचे प्रेसिपिटेट होना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है। फोर्थ रिएक्शन है hydrolysis. Hydrolysis means water add करना है, तो देखो F E C L three plus H two O, तो F E O H thrice में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, और ये बन जाएगा कोलोइड। थर्ड सेकंड हमारा बाय चेंजिंग मीडियम, कि मीडियम को चेंज कर दो। देखो आपने फेज है या फिर सोल्यूट है वो ले लिया फॉस्फोरस, अब मीडियम दो ले लिए क्योंकि मीडियम चेंज करना है, एक तो ले लिया आपने अल्कोहल मीडियम और एक ले लिया वाटर, और जो फॉस्फोरस है वो अल्कोहल में ज़्यादा सोल्यूबल है और वाटर में कम सोल्यूबल है। देखो क्या किया कि पहले तो इस फॉस्फोरस को अल्कोहल में डिजोल्व कर लिया और फिर उसमें वाटर डाल दिया। अब वाटर की वजह से वो डिजोल्व होगा नहीं तो उसके थोड़े से कोलोइड बनने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है। नेक्स्ट है एक्सेसिव कूलिंग। एक्सेसिव कूलिंग में क्या करो, ठंडा करना है। जैसे आपने ऑर्गेनिक सॉल्वेंट ले लिया ईथर, उसमें वाटर डाल दिया और सॉल्यूशन बनाते उसे फ्रीज करना स्टार्ट कर दिया, तो जो ईथर है उसके पहले कोलोइडल पार्टिकल बनने स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है। नेक्स्ट आता है लास्ट कंडेंसेशन of वेपर, मतलब जो वेपर्स बनेंगे उन्हें कंडेंस करेंगे। देखो इसमें किसके लिए यूज करते हैं, colloidal sol of sulphur and mercury in water are prepared by passing their vapours in cooled water containing a little stabilized agent ammonium nitrate. इस method से आप सिर्फ सल्फर या फिर मरकरी के ही कोलोइडल सोल बनाते हो। कैसे? या तो इनके जो वेपर्स लिए, मरकरी के वेपर्स को बिल्कुल ठंडे वाटर में से पास करवा दिया, तो जैसे वेपर्स ठंडे वाटर के कांटेक्ट में आएंगे वो सॉलिडिफाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है। इसी सॉल्यूशन के अंदर कुछ अमोनियम नाइट्रेट डाला जाता है ताकि वो उस कोलोइड को स्टेबलाइज कर दे।
नेक्स्ट पढ़ते हैं preparation of लायोफिलिक। अब तक तो पढ़ा है Lyophobic, अब लायोफिलिक तो हमने शुरू में पढ़ लिया था कि इनके preparation के बिल्कुल सिंपल method होते हैं by direct mixing of water. अपने सब्सटेंस ले लिए, जिलेटिन, स्टार्च, गम वगैरह, इन्हें आप गर्म पानी में डिजोल्व कर दो, लायोफिलिक सोल है वो बन जाते हैं। क्लियर है? तो ये हो गई preparation. नेक्स्ट पढ़ेंगे प्यूरिफिकेशन।